आज हम लोग देखने वाले हैं कि matches, closest और कंटेन्स मेथड किस तरह से काम करते हैं JavaScript में और किस तरह से ये आपकी डॉम मैनिपुलेशन में सहायता कर सकते हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, इन तीनों मेथड्स को हम लोग समझेंगे। Let's get started. Guys, आज के इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूं आप लोगों को कि matches, closest और कंटेन्स मेथड क्या करता है। तो देखो, तीन इंपॉर्टेंट मेथड्स होते हैं डॉम को सर्च करने के लिए। सबसे पहला एक है matches, जो कि क्या बताता है कि क्या एक एलिमेंट एक गिवन सीएसएस सेलेक्टर को मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है। यहाँ पर आप मेरी Repl देखो, मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, एक सबसे पहले तो मैं यहाँ पर एक डिव बनाऊँगा और इसके अंदर मैं एक आईडी दूंगा और मैं यहाँ पर आईडी वन नाम से एक आईडी दूंगा और यहाँ पर लिखूंगा this is an element, और मैं जब ऐसे करूँगा तो ये बंद हो जाएगा, ठीक है।
ठीक है।
और मैं एक एलिमेंट बनाने वाला हूँ यहाँ पर आईडी टू के नाम से, ठीक है, और इसको मैं एलिमेंट टू कर दूंगा, इसको एलिमेंट वन कर दूंगा, ठीक है। और उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर इस वाले को एक क्लास दूंगा बॉक्स, ठीक है। और मान लो मैं ऊपर वाले को भी एक बॉक्स नाम से क्लास देता हूँ, मान लो ये मेरे बॉक्सेस हैं, ठीक है। मैंने सेव किया, मैं इसको रिलोड करूँगा, ये यहाँ पर रिफ्लेक्ट भी हो जाएगा। अब अगर मैं ये पूछूंगा अपनी JavaScript इंजन से कि JavaScript इंजन मुझे ये बता, एक मिनट मैं इसको सेव करूं और मैं ये देख रहा हूं कि ये रन क्यों नहीं हो रहा है। मैंने जब बॉडी के अंदर this is an element one और एलिमेंट टू लिखा है तो I guess मेरा इंटरनेट काम नहीं कर रहा है। सो, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने स्क्रिप्ट डॉट जे एस को खोल लिया है और स्क्रिप्ट डॉट जे एस के अंदर मैं लिखूंगा एक फंक्शन इस एलिमेंट पर कि क्या ये मैच कर रहा है गिवन सी एस एस सेलेक्टर या नहीं। सबसे पहले मैं गेट एलिमेंट बाय आईडी कर दूंगा आईडी वन से, तो मैं यहाँ पर सिंपली लिखूंगा गेट एलिमेंट बाय आईडी। और एक बात मैं और आपको बताना चाहता हूँ कि ऑल्दो ये गुड प्रैक्टिस नहीं है, लेकिन अगर आप सिर्फ आईडी वन कर दोगे, console dot log I D one करोगे अगर, तब आपको most of the modern browsers आपका एलिमेंट दे देंगे सिर्फ आईडी के नाम से। आपको गेट एलिमेंट बाय आईडी करने की ज़रूरत भी नहीं है, बट ये एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं है, ये भी आपको बता दूं। यहाँ पर अगर आप लोग आईडी वन लिखोगे, अगर आप आईडी टू लिखोगे तो आपको दूसरा वाला एलिमेंट मिल जाएगा जिसकी आईडी आईडी टू है, लेकिन ये एक अच्छा प्रैक्टिस नहीं है। क्रोम सपोर्ट करता है, बट हम लोग हमेशा ऐसे ही करेंगे, हमेशा ऐसा करना चाहिए
ओके।
ताकि, क्योंकि आपकी जो ऐप है वो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ क्रोम वाले यूज़ कर रहे हैं और ब्राउज़र वाले भी यूज़ करेंगे। Document dot get element by I D करके आप इसमें I D one डाल दें, ठीक है। इसके बाद console dot log I D one आप लोग करेंगे तो आपको I D one मिलेगी। अब अगर मैं यहाँ पर लिखूँ I D one dot matches और मैं यहाँ पर मान लो डॉट क्लास लिखूँ तो क्या आएगा, फॉल्स आएगा, क्योंकि डॉट क्लास नाम की कोई क्लास नहीं है, ठीक है। बॉक्स नाम की क्लास है, तो यहाँ पर आप लोग देखो ये तो मेरा यहाँ पर ये आ गया, मैंने इसको एक्चुअली कंसोल लॉग करना था, और ये क्या देगा मुझे, फॉल्स देगा, क्योंकि ये मैच नहीं करता है, ठीक है, इस सेलेक्टर से। लेकिन अगर मैं यहाँ पर बॉक्स लिख दूंगा तब आप लोग देखना क्या होगा। अगर मैं यहाँ पर बॉक्स लिख दूंगा तो ट्रू आ जाएगा, क्योंकि ये वाला जो एलिमेंट है इसमें बॉक्स क्लास है और डॉट क्लास जो सी एस सेलेक्टर है वो मैच करता है। तो ये चीज़ यहाँ पर आ गई। तो मैचेस कुछ इस हिसाब से काम करता है कि आपने एक एलिमेंट लिया, आपने ये देखना है कि एक सी एस एस सेलेक्टर उसको मैच करता है कि नहीं करता है। अगर करता है तो ट्रू रिटर्न करेगा, नहीं करता है तो फॉल्स रिटर्न करेगा। कुल मिलाकर L M dot matches C S S true तब रिटर्न करेगा जब document dot query selector all C S S के अंदर ये एलिमेंट होगा कि नहीं होगा। तो ये चेक करना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन L M dot matches C S S एक बहुत ही अच्छा कन्वीनियंस फंक्शन है ये चेक करने के लिए कि क्या ये एलिमेंट इस सी एस एस सेलेक्टर को मैच करता है कि नहीं। I hope कि आप लोग समझ गए, ठीक है। अब यहाँ पर डॉट closest क्या करता है, to look for the nearest ancestor that matches the given C S S selector. अब मान लो आपके पास एक एलिमेंट है और आपको चेक करना है कि क्या एक गिवन सी एस एस सेलेक्टर इसके एंसेस्टर में है कि नहीं। अगर उसमें भी नहीं तो क्या उसके भी एंसेस्टर में है कि नहीं, क्या उसके भी एंसेस्टर में है कि नहीं। मैं यहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ। मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा कि बॉक्स के अंदर एक स्पैन डालूंगा, ठीक है। आप देखना मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ। मैंने यहाँ पर स्पैन डाला, I D is equal to S P one कर दिया, ठीक है, और मैं यहाँ पर स्पैन वन लिख दूंगा, ठीक है। और ये करने के बाद मैं सिंपली यहाँ पर क्या करूँगा, अपनी स्क्रिप्ट डॉट जे एस में जाने के बाद मैं यहाँ पर लिखूँगा कंसोल डॉट लॉग, मैं यहाँ पर लिखूँगा जो मेरा ये वाला एलिमेंट है जो कि I D one है, मैं लिखूँगा, कहाँ गई मेरी स्क्रिप्ट डॉट जे एस, मैं यहाँ पर इस फंक्शन का इस्तेमाल करूँगा। तो सिंटेक्स है L M dot closes C S S, ठीक है। तो मैं सबसे पहले जो मेरा एलिमेंट है वो क्या है, वो मेरा एस पी वन है, और मैं इसके बाद यहाँ पर लिखूँगा closest और मैं डॉट बॉक्स लिखूँगा, ठीक है। तो मैं इसको जैसे ही रन करूँगा तो आप लोग देखना यहाँ पर, आ, मैं इसको रिलोड करके देखता हूँ कंसोल में क्या आ रहा है, और यहाँ पर देखो कि मेरे पास ये I D one वाला बॉक्स आ गया, ठीक है। अगर मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ हैश एस पी वन, तब क्या होगा, तो यह एलिमेंट खुद ही रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। मैं इसको रिलोड करके आपको दिखाता हूँ, ये एलिमेंट खुद ही रिटर्न हो गया। तो कुल मिला के ये S P one dot closest ये क्या करेगा कि एस पी वन से शुरुआत करेगा, ठीक है। एस पी वन से शुरू करेगा, यहाँ से देखना शुरू करेगा कि क्या ये इस सी एस एस सेलेक्टर को मैच करता है कि नहीं, हाँ या ना। अगर ना तो इसके पेरेंट के पास जाएगा, क्या ये सी एस एस सेलेक्टर को मैच करता है, फिर उसके पेरेंट के पास जाएगा, फिर उसके पेरेंट के पास जाएगा, एंड सो ऑन, ठीक है। तो जो एल एम डॉट closest है वो ये काम करता है। अब L M A dot contains L M B क्या करेगा, ट्रू रिटर्न करेगा अगर L M B L M A के अंदर है, वरना क्या होगा, फॉल्स रिटर्न करेगा, ठीक है। अगर एल एम ए खुद ही एल एम बी है तब भी ट्रू रिटर्न करेगा। मैं यहाँ पर आप लोगों को कुछ एग्जाम्पल्स दिखाता हूँ। तो अगर मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ I D one dot contains, I D one dot contains और यहाँ पर एलिमेंट आएगा, ठीक है, S P one, S P one document dot get element by I D S P one करना ज़रूरी है। आप बोलोगे आप खुद ही बोले थे कि अच्छी प्रैक्टिस नहीं है और खुद ब खुद ही आप यूज़ कर रहे हो, हाँ नहीं यार ऐसे नहीं। और इस वीडियो में ठीक है भी नहीं बोलूँगा मैं बहुत बार, पिछले वीडियो में बहुत बार मैंने एडिटिंग के टाइम पर देखा हर बात पे ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। <laughs> तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, I D one dot contains S P one मैंने किया, इसको रिलोड करूँगा, ट्रू आ गया, ठीक है। अगर मैं कहूँ S P one dot contains S P one, यानी कि सेम ही एलिमेंट दे दूँ तो भी ट्रू रिटर्न करेगा। बाय द वे ये क्यों ट्रू रिटर्न किया, क्योंकि आई डी वन के अंदर है एस पी वन, ठीक है। अगर मैं उल्टा कर दूँ, कहूँ कि भाई I D S P one dot contains I D one, अगर मैं कुछ ऐसा कर दूँ तो यार वो तो फॉल्स होगा ना, तो वो फॉल्स होगा और इसलिए ये फॉल्स रिटर्न करेगा। तो ये तीन कन्वीनियंस फंक्शंस हैं जो कि आप लोगों को पता होने चाहिए। अब यहाँ पर ख़त्म होता है हमारा चैप्टर सेवन और आएंगे इसके कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चंस, और उसी के साथ साथ जो प्रैक्टिस क्वेश्चन का अगला वीडियो होने वाला है वो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो उसको देखना आप सभी लोग, ठीक है। देखना तो सारे videos, but watch out for that video, ठीक है। और यहाँ पर आप लोगों ने अगर Playlist एक्सेस नहीं करी तो उसको ज़रूर एक्सेस करना। कुछ लोग कंप्लेन कर रहे थे कि कुछ वीडियोस नहीं दिख रहे Playlist के, यार मुझे तो दिख रहे हैं, तो यार प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके बताओ कि क्या आपके साथ ये इशू है। और जब आप कहते हो कि मुझे वीडियोज़ नहीं दिख रहे हैं, तो क्या आपको लास्ट वाला वीडियो नहीं दिख रहा है या फिर बीच के कुछ वीडियोज़ नहीं दिख रहे हैं? मुझे बताओ एग्जैक्टली इशू क्या आ रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने मुझे बताया। सो अगर आप लोग बताओगे तो मैं कुछ कर पाऊँगा उसका। और अगर आपको सही से दिख रही है Playlist तो भी मुझे यार प्लीज़ कमेंट में बताओ। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.